विधानसभा चुनाव परिणाम आने के बाद से ही EVM सवालों के घेरे में है। खासतौर पर एमपी चुनाव को लेकर सबसे ज्यादा सवाल उठ रहे हैं। Congress का दावा है कि EVM में हेरा फेरी कर चुनाव परिणाम बदले गए हैं और आज इसे लेकर भोपाल में जमकर हंगामा हुआ। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में Congress कार्यकर्ताओं ने जमकर प्रदर्शन किया और EVM के पोस्टर पर कालिख पोत दी। Congress कार्यकर्ताओं ने आरोप लगाया कि चुनाव में जनता ने नहीं, EVM ने हराए हैं। EVM में की गई धोखाधड़ी के चलते ही इस तरह के परिणाम आए हैं। राजभवन के सामने Congress कार्यकर्ताओं के प्रदर्शन में पूर्व सीएम digvijaya singh और विधायक फूल सिंह बरैया भी शामिल थे। दरअसल बरैया ने विधानसभा चुनाव के दौरान ऐलान किया था कि बीजेपी को 50 सीट भी नहीं मिलेगी। अगर 50 से एक भी ज्यादा सीट बीजेपी की आई तो वो राजभवन के सामने अपना मुंह काला करेंगे। बाद में बरैया ने EVM वाले पोस्टर पर काली स्याही पोत दी। उन्होंने कहा कि हम EVM का मुंह काला कर रहे हैं। दरअसल बरैया को मुंह काला करने से पूर्व सीएम digvijaya singh ने रोक दिया और उन्हें काला टीका लगाया। इस दौरान Congress नेताओं ने दावा किया कि मतपत्रों से अगर चुनाव हो तो प्रदेश की सरकार बदल जाएगी। इस बार भी मतपत्रों की गिनती में 230 में से 199 सीटों पर Congress ही आगे थी। बीजेपी को सिर्फ 31 सीटों पर ही बढ़त मिली थी। काउंटी की शुरुआत में जब मतपत्र गिने गए थे तो Congress आगे थी, लेकिन EVM की गिनती में खेल हो गया और बीजेपी की एक सीटों पर जीत हो गई। इस बीच अब मध्य प्रदेश के चुनाव परिणाम को कोर्ट में चुनौती भी देने की तैयारी हो रही है। db live ki report.